नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
एक मई से 18 साल के ऊपर सभी लोगों को वैक्सीन। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने 18 वर्ष से ज़्यादा उम्र वाले लोगों को कोरोना टीका दिए जाने के फैसले पर प्रधानमंत्री का आभार जताया है। उन्होंने कहा कि एक मई से देश में कोरोना टीका लगाया जाएगा। इस ऐतिहासिक निर्णय के लिए हम प्रधानमंत्री का आभार जताते हैं। सभी लोगों से अपील करते हैं कि टीकाकरण में भाग लेकर इसे सफल बनाएं और कोरोना को मात दें। मौसम विभाग की ओर से जारी अनुमान में बताया गया है कि शहर के अधिकतम तापमान में बढ़ोतरी के आसार हैं। 21 अप्रैल को एक बार फिर मौसम करवट लेगा। आसमान में बादल छाने के साथ तेज हवाएं चल सकती है। वहीं 20 अप्रैल से 24 अप्रैल तक आसमान साफ रहने की भविष्यवाणी की गई है। बता दें, पिछले 24 घंटे में शहर का अधिकतम तापमान 36.2 डिग्री सेल्सियस, वहीं न्यूनतम तापमान इक्कीस दशमलव एक डिग्री सेल्सियस रहा। सरकारी शिक्षकों को आना होगा स्कूल, शिक्षा विभाग। झारखंड में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच सरकारी स्कूल के शिक्षकों को स्कूल आना होगा। इस संबंध में शिक्षा विभाग ने आदेश जारी कर दिया है। आदेश के मुताबिक शिक्षकों की उपस्थिति पचास फीसद रहेगी। वहीं शिक्षा विभाग के सभी कार्यालयों में भी पचास फीसद उपस्थिति रहेगी। गौरतलब है कि राज्य में कोरोना संक्रमण की रफ्तार थमने का नाम नहीं ले रही है। इसके अलावा कोरोना संक्रमण से मौत के मामले लोगों को चिंता बढ़ा रहे हैं। रांची में अप्रैल मई में होने वाली दस हजार शादियां रद्द। कोरोना महामारी ने राजधानी रांची को पूरी तरह अपनी चपेट में ले लिया है। बता दें, अप्रैल व मई माह में तकरीबन पंद्रह हजार से अधिक शादियां प्रस्तावित थी। इसमें से करीब दस हजार शादियां रद्द हो गई हैं। लग्न नहीं होने के कारण वर्ष 2021 में जनवरी और फरवरी माह में अपेक्षाकृत बहुत कम शादियां हुई। बता दें, अधिकांश शादियां अप्रैल और मई में ही प्रस्तावित थी। झारखंड में 30 अप्रैल तक ही नहीं, अनिश्चित काल तक बंद रहेंगे स्कूल। झारखंड में अब सभी स्कूल 30 अप्रैल तक नहीं, अनिश्चित काल तक बंद कर दिए गए हैं। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant Soren ने बीते दिन इसका आदेश जारी किया। राज्य में बढ़ते कोरोना संक्रमण के चलते सभी शिक्षण संस्थानों को बंद कर परीक्षा स्थगित कर दी गई है। बता दें, सीएम Hemant Soren ने राज्य में बढ़ते कोरोना संक्रमण के मामले के चलते यह बड़ा फैसला किया। अब राज्य के सभी शिक्षण संस्थान अगले आदेश तक बंद कर दिए गए हैं। प्राइवेट स्कूल के शिक्षक अब घर से पढ़ाएंगे। निजी स्कूलों के शिक्षक मंगलवार से अपने घर से ही बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाएंगे। शिक्षकों को वर्क फ्रॉम होम का निर्देश दिया गया है। विभिन्न स्कूलों के प्राचार्यों की सोमवार को ऑनलाइन चर्चा के बाद यह फैसला लिया गया। बता दें, कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए राज्य सरकार की ओर से सभी स्कूल, कॉलेज और शिक्षण संस्थानों को बंद रखने का निर्देश दिया गया है, जिसके बाद निजी स्कूलों ने अपने शिक्षकों और कर्मचारियों को वर्क फ्रॉम होम का निर्देश दिया।
अर्जुन मुंडा ने सामान खरीदने के लिए सांसद मद से 50 लाख की स्वीकृति दी। झारखंड के खूंटी में बढ़ रहे कोविड 19 के संक्रमण को देखते हुए वहां की जनता को इससे राहत एवं निजात दिलाने के लिए oxygen cylinder set, oxygen concentrator machine, cardiac monitor एवं कार्डिक एंबुलेंस खरीदने के साथ ही ऑक्सीजन प्लांट बैठाने के लिए केंद्रीय मंत्री सह क्षेत्रीय सांसद अर्जुन मुंडा ने अपने सांसद मद से 50 लाख रुपए की स्वीकृति वहां के उपायुक्त शशि रंजन को दी है। झारखंड चैम्बर ने किया झारखंड में 21 से 25 अप्रैल तक self lockdown का आह्वान। झारखंड चैम्बर ने राज्य में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए self lockdown का आह्वान किया है। बता दें, चैम्बर ने कोविड के बढ़ते प्रसार के साथ ही चिकित्सीय सुविधा के अभाव को देखते हुए व्यापारियों, उद्यमियों व प्रोफेशनल की प्रतिनिधि संस्था federation of Jharkhand chamber of commerce and industries की प्रदेश के सभी सदस्यों, संबद्ध संस्थाओं व जिला चैम्बर ऑफ कॉमर्स से झारखंड में 21 से 25 अप्रैल तक self lockdown लगाने की अपील की है। सेना बहाली में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की परीक्षा अनिश्चित काल के लिए स्थगित। रांची सेना भर्ती कार्यालय की ओर से आयोजित सेना बहाली के दौरान उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की परीक्षा रद्द कर दी गई है। बताया जाता है कि 25 अप्रैल को आयोजित सामान्य प्रवेश परीक्षा कोविड 19 के फैलाव को मद्देनजर भारत सरकार के निर्देशानुसार अनिश्चित समय के लिए स्थगित की जाती है। जिन अभ्यर्थियों को प्रवेश पत्र जारी किया गया है, उन्हें स्थानीय समाचार पत्र और न्यूज़ चैनल अनुसरण करने को कहा गया है। झारखंड में बयालीस सौ नब्बे नए केस मिले हैं, जो रांची से चौदह सौ चार, बोकारो एक सौ अट्ठासी, चतरा बत्तीस, देवघर एक सौ बारह, धनबाद एक सौ उनचास, दुमका छत्तीस, पूर्वी सिंहभूम छः सौ उनचालीस, गढ़वा छियासठ, गिरिडीह तिरपन, गोड्डा इक्यानवे, गुमला पचासी, हजारीबाग दो सौ सैंतीस, जामताड़ा उनचास, खूंटी एक सौ तीन, कोडरमा दो सौ तीस, लातेहार नब्बे, लोहरदगा पैंतीस, पाकुड़ सत्रह, पलामू चौरानवे, रामगढ़ एक सौ पैंतालीस, साहिबगंज एक सौ तिरपन, सरायकेला सतासी, सिमडेगा एक सौ सैंतीस और पश्चिमी सिंहभूम से अंठावन मरीज मिले हैं। बता दें, झारखंड में छियालीस की मौत हुई है, जिसमें रांची से चौदह, बोकारो से तीन, चतरा से दो, धनबाद से तीन, पूर्वी सिंहभूम से दस, गढ़वा से दो, गोड्डा से एक, गुमला से एक, कोडरमा तीन, लातेहार एक, लोहरदगा तीन, साहिबगंज से एक और पश्चिमी सिंहभूम से दो मरीज शामिल हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या पंद्रह सौ दो है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या तीस हज़ार चार सौ सतहत्तर है। बता दें, भारत में दो लाख छप्पन हज़ार आठ सौ अट्ठाईस नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ पचास है। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या बीस लाख चौबीस हज़ार छः सौ उनतीस है। वहीं भारत में एक लाख चौवन हज़ार दो सौ चौंतीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड में भी सत्रह सौ सतहत्तर मरीज स्वस्थ हुए हैं।
झारखंड में पाँच मई तक पहली से आठवीं तक के सभी बच्चों के हाथ में होगी किताबें। राज्य की पहली से आठवीं तक के सभी छात्र छात्राओं और नौवीं व दसवीं के छात्राओं को पाँच मई तक पाठ्य पुस्तकें दे दी जाएगी। झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद ने सोमवार को पाठ्य पुस्तक वितरण के लिए निर्देश जारी किए। बता दें, जेसीईआरटी के निदेशक डॉक्टर शैलेश कुमार चौरसिया ने कहा कि कोविड नाइन्टीन के बढ़ते प्रकोप की वजह से स्कूलों को बंद करने का निर्णय लिया गया। प्रखंड स्तर पर किताबें पहुँच चुकी है। नई क्लास की किताबें बच्चों को उपलब्ध कराना आवश्यक है ताकि वे घर में पढ़ सके। पचास फीसदी रहेगी शिक्षकों की उपस्थिति। शिक्षा विभाग। राज्य के सभी प्राइमरी, मिडिल, हाई और प्लस टू स्कूल बंद रहेंगे, लेकिन शिक्षकों को स्कूल आना होगा। स्कूल में कार्यरत पचास फीसदी शिक्षक रोटेशन के आधार पर हर दिन स्कूल आएँगे। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने सोमवार को इसके निर्देश जारी कर दिए। विभागीय सचिव राजेश शर्मा ने बताया कि स्कूल बच्चों के लिए बंद रहेंगे, लेकिन शिक्षक स्कूल से ही बच्चों को डिजिटल कंटेंट उपलब्ध कराएँगे। झारखंड में संपूर्ण लॉकडाउन की मांग, बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने झारखंड में कोरोना संक्रमण के बढ़ते दायरे की चेन को तोड़ने के लिए राज्य में एक सप्ताह का पूर्ण लॉकडाउन लगाने की वकालत की है। बाबूलाल ने मुख्यमंत्री Hemant Soren से फोन पर इस संदर्भ में बात की और राज्य की मौजूदा परिस्थिति का हवाला देते हुए लॉकडाउन की जरूरी बताया। बाबूलाल ने कहा कि हमारे पास तमाम माध्यमों से जितनी भी खबरें आ रही है, उससे लगता है कि राज्य की जनता चाहती है कि लॉकडाउन लगे। रांची में लॉकडाउन, सैकड़ों दुकानें बंद। राजधानी रांची में कोविड के बढ़ते मामलों को देखते हुए लालजी हिरजी रोड में स्थित सभी दुकानें एवं व्यावसायिक प्रतिष्ठान सोमवार दोपहर एक बजे के बाद से स्थिति सामान्य होने तक बंद रहेंगे। इस निर्णय का जेजे रोड के व्यवसायियों ने भी समर्थन किया है। बता दें, लालजी हिरजी रोड नागरिक समिति के सदस्यों के आपसी विचार विमर्श के बाद इस पर अंतिम निर्णय लिया गया। इसमें कहा गया है कि समिति द्वारा नियमित रूप से स्थिति की समीक्षा की जाएगी और निर्णय लिए जाएँगे। सचिवालय में दो और अधिकारियों की मौत, कर्मियों में खौफ। राज्य सचिवालय में अधिसंख्य कर्मी सोमवार को काम पर नहीं आए। एक दिन पहले ही कर्मियों की ओर से सचिवालय सेवा संघ ने तमाम अधिकारियों को लिख कर दे दिया था कि कर्मी उन्नीस से तेईस अप्रैल तक सामूहिक अवकाश पर रहेंगे। इससे सामान्य कामकाज प्रभावित होने का भी अनुमान है। इस बीच रविवार से लेकर सोमवार तक सचिवालय सेवा के दो और अधिकारियों की मौत हो जाने से कर्मियों में घबराहट और बढ़ गई है। कोरोना संक्रमितों को मदद करेगी पुलिस, तीन टीम गठित। रांची में कोरोना का संक्रमण दिनों दिन बढ़ता जा रहा है। लोग संक्रमित मरीजों को लेकर एक से दूसरे अस्पताल का चक्कर लगा रहे हैं। अस्पतालों में बेड नहीं मिल रहा है, कई महत्वपूर्ण दवाइयां भी नहीं मिल रही है। हालात यह है कि सुविधा मुहैया नहीं होने की वजह से संक्रमित मरीज दम तोड़ दे रहे हैं। इसे दूर करने के लिए रांची पुलिस की ओर से तीन टीमें बनाई गई हैं, जो लोगों की समस्याओं को न सिर्फ सुनेगी बल्कि उन्हें मदद भी पहुंचाएगी।
बता दें, रांची पुलिस की ये टीम रिम्स अस्पताल की जिम्मेवारी संभाल रही है, वहीं दूसरी टीम सदर अस्पताल की जिम्मेवारी संभालेगी, जबकि एक टीम रिजर्व है। लातेहार में पुलिस और उग्रवादियों के बीच मुठभेड़। लातेहार के बालूमाथ थाना क्षेत्र अंतर्गत राजगुरु गांव के निकट सोमवार की शाम पुलिस और टीपीसी नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हो गई। लगभग आधा घंटा तक चले मुठभेड़ में पुलिस को भारी पड़ता देख नक्सली हथियार छोड़कर फरार हो गए। मुठभेड़ के बाद सर्च अभियान में पुलिस ने उग्रवादियों के दो राइफल समेत अन्य सामान बरामद किए हैं। खूंटी जिला में अब 10 बजे से 2 बजे तक ही खुलेंगी दुकानें। खूंटी जिले में कोरोना संक्रमण के मामलों को देखते हुए जिला मुख्यालय की सभी दुकानें सुबह 10 से 2 बजे तक ही खुली रहेगी। खूंटी चैम्बर ऑफ कॉमर्स एवं व्यावसायिक संघ ने सभी परिस्थितियों का आकलन करके एवं बेकाबू हालात को देखते हुए संयुक्त रूप से निर्णय लिया गया है और सभी व्यापारियों से आग्रह किया है कि 20 से 30 अप्रैल तक सभी दुकानें सुबह 2 बजे से दोपहर 2 बजे तक ही खुली रहेगी। खूंटी में ऑक्सीजन की कमी दूर करने के लिए सांसद ने दिए 50 लाख व विधायक ने 20 लाख। खूंटी जिले में बढ़ रहे कोविड के संक्रमण को देखते हुए खूंटी के सांसद और विधायक भी लोगों की मदद करने के लिए सामने आए हैं। एक ओर जहां सांसद और केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने oxygen cylinder set, oxygen concentrator machine, cardiac monitor, cardiac ambulance खरीदने और खूंटी जिले में ऑक्सीजन प्लांट स्थापित करने के लिए 50 लाख रुपए अपनी सांसद निधि से दिए। बता दें, राशि उपायुक्त को दे दी जाएगी।
ये।
वहीं विधायक नीलकंठ सिंह मुंडा ने भी ऑक्सीजन सिलेंडर के लिए 20 लाख रुपए विधायक मद से उपायुक्त शशि रंजन को दिए हैं। रांची को अविलंब लॉकडाउन किया जाए, संजय सेठ। रांची के सांसद संजय सेठ ने सोमवार को ट्वीट कर मुख्यमंत्री Hemant Soren से कहा है कि दिल्ली में कर्फ्यू लगा दिया गया है, उत्तर प्रदेश में लॉकडाउन हो गया है, कई अन्य राज्य अपने नागरिकों की हिफाजत के लिए कड़े कदम उठा रहे हैं। रांची की भयावह स्थिति को देखते हुए आपसे आग्रह है कि रांची को अविलंब लॉकडाउन किया जाए। धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल के बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य।